बाण तो उसको काम तमाम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? लेकिन ऐसा बाण कैसा है? कोई अद्भुत बाण है। तो इंद्र ने कहा पहले ये बता ये बाण आया कहां से? कहे चित्रकूट धाम से। हाँ, चित्रकूट से आया। हाँ, चित्रकूट में कौन है बाण छोड़ने वाला? कहा राम जी ने छोड़ा है। ओ हो हो, राम जी ने छोड़ा बाण। इंद्र ने कहा प्रभु श्री राम अकारण किसी के ऊपर प्रहार नहीं करते हैं, समझ गया? कारण कोई होगा और बहुत बड़ा कारण होगा, क्योंकि उनके समान कोई सरल सहज है ही नहीं दुनिया में। को रघुवीर सरिस संसारा, सील स्नेह निवाहन हारा। भगवान के समान सील स्नेह निवाहन हारा, ऐसा दुनिया में कोई नहीं है, केवल भगवान है। इसका मतलब है कि तूने कोई बहुत बड़ा अपराध किया, अपराध किया, अपराध सही बता कौन सा अपराध किया तूने? साधारण अपराध हो जाता तो कभी कोप नहीं करते हैं, लेकिन विशेष अपराध किया होगा। मैं प्रारंभ से किस अपराध की चर्चा कर रहा? सबसे बड़ा अपराध कौन है बोलो? पराई नारी पर कुदृष्टि डालना, नारी का अपमान करना, ये सबसे बड़ा अपराध है। कभी भी भूल के नारी का अपमान मत करना। अगर कहीं तुमने नारी का अपमान भूलवश कर दिया तो जगत में तो निंदनीय हो ही जाओगे और सजा के पात्र हो जाओगे, लेकिन जिस दिन भगवान की अदालत में जाओगे वहां भी तुम्हें कठोर से कठोर सजा मिलेगी। इसलिए जननी समझानो पर नारी, जननी समझानो पर नारी, ओ धन पराओ बिसते विष भारी। जननी समझानो पर नारी। पराई नारी को यदि भैया अवस्था में बड़ी है तो फिर मां कह दो, मां मान लो। यदि समवयस्क है तो बहन मान लो, और छोटी है तो बेटी मान लो। बस केवल तीन ही रिश्ते आप मान सकते हो। और यदि विधि के विधान के अनुसार यदि विधाता ने विधान बनाया है, जहीं बिरंच रच सिए समारी, तहीं श्यामल बर रचेउ विचारी, तो उसको केवल परिणय बंधन में बंधने के लिए विधि का विधान है, तो इसके लिए तुम मनमुखी विचारधारा से उसे स्वीकार नहीं कर सकते हो, उससे संबंध नहीं जोड़ सकते हो। कब जोड़ सकते हो? अग्नि को साक्षी करना पड़ेगा, वेद मंत्रों का माध्यम लेना पड़ेगा और समाज को साक्षी करना पड़ेगा, तभी उसे हम परिणीता के रूप में स्वीकार कर सकते हैं। बोलो, इतने प्रकार के नियम मानने पड़ेंगे कि नहीं मानने पड़ेंगे? जब इतने प्रकार के नियम मानोगे तब उसे आप परिणीता के रूप में स्वीकार कर सकते हो, नहीं तो केवल तीन ही परंपराएं हैं। अवस्था में यदि बड़ी है तो मां है, बराबरी की है तो बहन है, और छोटी है तो बेटी है। बोलो, यही संबंध बताए गए कि नहीं बताए गए? अब आप कल्पना करना, इंद्र कहता है कि मेरी समझ में बात नहीं आ रही है, कोई बहुत बड़ी भूल हुई है तुझसे, सही बताओ, चित्रकूट से ये बाण आया है और प्रभु राम ने भेजा है, तो पहले तो तुम ये बताओ कि तुम चित्रकूट क्यों गए थे? चित्रकूट क्यों गए थे? इसलिए गए थे कामतानाथ की परिक्रमा करने? बोलो, कामतानाथ की परिक्रमा करने गए थे कि मंदाकिनी में स्नान करने गए थे? क्या करने गए थे? कहे सही बताऊं? हां सही बता। कहे मंदाकिनी के तट पर सीता जी का श्रृंगार राम जी कर रहे थे, मंदाकिनी के तट पर। अच्छा, प्रमाण मिला कि नहीं मिला कि श्रृंगार किया भगवान ने? एक बार चुन कुसुम सुहाए, निज कर भूषण राम बनाए, सीतहि पहिराए प्रभु सादर, बैठे फटक सिलायति सुंदर। भगवान राम सीता जी का श्रृंगार कर रहे थे। आप कहोगे महाराज चित्रकूट में श्रृंगार देखो, सोने चांदी के आभूषण से श्रृंगार नहीं कर रहे थे। एक बार चुन कुसुम सुहाए, कुसुम मानी फूल हुआ कि नहीं हुआ? फूलों की कलियों के सुंदर सुंदर हार बनाए गए और सुंदर हार बना के प्रभु राम ने श्री किशोरी जी को पहनाया। अच्छा, ये नियम है कि पति पत्नी को सुंदर सुंदर सोने के हार पहनाता है कि नहीं पहनाता है? पहनाता है, ये नियम है। लेकिन इस बात पर कभी आपने विचार किया जब परिस्थिति अच्छी होती है तो सोने का हार पति पत्नी को पहनाता है और पत्नी प्रसन्न हो जाती है। लेकिन परिस्थिति अगर बिगड़ जाए तो माताओं, यदि श्री राम की कथा आप सुन रही हो तो आज संकल्प ले लेना, प्रभु श्री राम और मां जानकी ने जिस चरित्र का अनुसरण किया है, ram katha सुनने वाले अबाल वृद्ध नर नारियों को वही चरित्र का अनुसरण करना चाहिए। परिस्थिति यदि अच्छी हो कोई बात नहीं है, पति सोने का हार पहनावे, लेकिन परिस्थिति कहीं अगर बिगड़ जाए तो पति से रूठना नहीं। परिस्थिति अगर बिगड़ गई है तो पति के हाथों से पुष्पों का हार पहन करके प्रसन्नता जाहिर कर देना। निश्चित रूप से एक दिन वो समय लौट करके आएगा कि इस गले में सोने के हार जरूर आएंगे, सोने के हार जरूर तुम्हें पहनने को मिलेंगे। भगवान वापस वो परिस्थिति लाएंगे, लौटाएंगे, ये प्रभु के हाथ की व्यवस्था है। लेकिन समय यदि थोड़ा बहुत विपरीत है, परिस्थिति अनुकूल नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में हमें फूलों का हार पहन करके ही संतुष्टि जाहिर करनी चाहिए। ये ram katha प्रेरणा दे रही है। एक बार चुन कुसुम सुहाए और निज कर भूषण राम बनाए। बोले कब बनाए? जब वनवासी भेष में भगवान राम थे। राज विलोचन राम चले, तज बाप को राज बटाऊ की नाई। भगवान राम ने राजपाट छोड़ा, सोने के महल छोड़े, सारी सुविधाएं छोड़ी और चित्रकूट में वनवासी के भेष में रहे। तो श्री किशोरी जी भी वनवासी के भेष में रही। भगवान राम लक्ष्मण कुश के पत्तों पे सोए, कुश की कुटीर में रहे हैं, कुश की आसन पे लेटे हुए हैं। बोलो लेटे कि नहीं? पत्तों की सैया बनाई गई है, उस पर प्रभु विश्राम कर रहे हैं। इसको कहते हैं समय। इसको क्या कहते हैं? समय। इसलिए मैं कहता हूं, कभी समय अगर ऐसा आ जाए कि तुम्हारे घर में अगर सुविधाएं दूर हो गई हैं, तो उस समय तुम यही समझ लेना कि वनवासी प्रभु राम की कृपा हमारे ऊपर हो गई है। अब वनवासी राम ने जैसे समय व्यतीत किया, वैसे ही हम सब मिलकर के परिवार के सहित समय व्यतीत करेंगे, क्योंकि ये सिद्धांत है। मैं एक बात कहता हूं, महाराणा प्रताप ने संकल्प लिया था कि मैं सिद्धांत को नहीं छोड़ूंगा और सुविधा से बिकूंगा नहीं, सुविधा पर बिकूंगा नहीं।
और सिद्धांत कभी छोड़ूंगा नहीं। ये किसने संकल्प लिया था? महाराणा प्रताप ने संकल्प लिया था। लेकिन मैं कहता हूं संकल्प लिया था महाराणा प्रताप ने, लेकिन पत्नी और पुत्र ने बोलो साथ दिया कि नहीं दिया? जब महाराणा प्रताप ने महल छोड़ा और अरावली की पहाड़ियों में रहने लगे तो बोलो पुत्र और पत्नी ये सभी उनके साथ रहे कि नहीं रहे? पत्तों पे सोए कि नहीं सोए? झरनों का पानी पिया कि नहीं पिया? घास की रोटियां खाई कि नहीं खाई? इसको क्या कहते हैं? याद रखना, महाराणा प्रताप ने भी वनवासी राम का चिंतन किया था। इसलिए मैं कहता हूं कि रामायण पढ़ते रहना चाहिए। ये आचार संहिता है रामचरितमानस। 9 लाख साल पहले भगवान राम ने अपना चरित्र अयोध्या से लेकर के दक्षिण भारत को क्रॉस करते हुए लंका तक भगवान श्री राम पहुंचे और उधर भगवान राम लंका से वापस अयोध्या आए। ईमानदारी से बताओ, भगवान राम ने जो जो कार्य किया है, जो जो राम का चरित्र हुआ है, रामचरितमानस का निर्माण उसी आधार पर हुआ कि नहीं हुआ? और यदि रामचरितमानस का निर्माण उसी आधार पर हुआ है तो हमें भी अपनी जिंदगी रामचरितमानस पर आधारित कर देनी चाहिए प्यारे। तो जैसे प्रभु राम की विजय हुई है वैसे हमारी भी विजय होती रहेगी। हम कभी।